तो लाल किल्ला ना द्रश्य आप जोई राया चो जेने सुन्दर रिते सुशो भीद करायो चे कारण क्या आजे आज़ादीना 35 वर्ष पून थाया चे ने चोत्तेर मा वर्ष मा प्रवेश करवा मा आवेचे थोड़ी क्षणों बाद वड़ा प्रधान नरिंद्र मुदी लाल किनानी प्राचीर पर्थी राष्ट द्वज लहरावशे अने ती रंगाने सलामी आपशे तो आसा दीना मुरूद महसव साथे स्वतंत्रता परवनी समग्रदेश मा उजवनी अनेक महनुभाव हल्मा लाल किल्ला पर उपस्ती छे राजनासी अमिच्छा जो अमडी राचे अनेक हस्तियो अही इंगाइट करवा मा वी छे जो लाल किल्ला मा पुंच्या छे तो समग्रदेश मा स्वतंत्रता परवनी उजवनी नो अनेरो उपसा जो अमडी ने होचे सर्व धर्म संभाव की अनूठी तस्वीर पेश करता है आजे अपना देश में आजाद थै पंचो तेर वर्ष पून थाया चे ने चो तेर मा वर्ष मा कवेश करोचे हर रंग है और इसमें हर रंग समाया है ताल के लिए के सामने देश भर्मा जय हिंदने बंदे मात्रम नी गूंज चे आवर्षे घर घरती रंगा यात्रानों पन त्रारम करम आवी इट्ले के देश वास्यों मा एक अनेरो उत्सा जो अमली रहोचे देश भक्तिनी लहर जाने के समगर देश मा उठी होई तेवा पंत्रश्यों जो अमल्या और घरे तीरंगों लहराए तेवा आहवान वड़ा प्रधान नरेंद्र मोधिये करियो हतु अने तेने लईने जो तीरंगावी यात्राव कार्भमावी जेमा देश वास्यों साभेर चोडाया तेमने भागली दो अने घरे घरे तीरंगों लहरावी उचे और जैनलाल मंदर शम्त समग्रदेश देश भक्तिना रंगे रंगार उचे पक्षियों का चेकत साले भी है पूरी दुनिया पूरी मानवता एक ये मंद्र हम जानते हैं और जबते भी है तो हर घर तीरंगा अभ्यानने लईने लोकोई घरे घरे तीरंगों लहरावी उचे आलना जे द्रश्यों आल किल्लाना द्रश्यों छे जिया आमंत्रित महमान उपस एक चे थोड़ी शनों माज बड़ा पधान घरे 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 लाल किल्लानी प्राची परती तीरंगों लहरावी उचे तो जड़बे सलाग सुरक्षा व्यवस्तापन गुठाव मावी चे सुरक्षा व्यवस्तापत के बड़ा प्रदान मोधी सतत 9 वकत लाल किल्ला पर राष्र्टो तवज़ फरकाउशे प्रदान गांदी ने बड़ा प्रदान दारेर मोधिये शद्धान जलियारपण करी मुदीरानी सही तनेक राज के नेता उखर्मा उपसी छे तो बाहर पान चनमेदनी उंटी छे अपार जन सम्हूं उमड़ा है आज के इस अमरित महुद्जब में शामिल होने के लिए कहीं हाथों में तिरंगा है कहीं मन में उमड़ती भावनाएं हैं और सब को प्रदीक्षा जब डाल के लेकी प्राचीर पर मानन ये पुधान मंत्री धोजारोहन करेंगे और उसके बाद राश्ट को सम्हूद्यत करेंगे ये अइतिहासिक अफ़सर होता है और सब उत्सुक रहते हैं कि इस बार प्रदान मंत्री किन योजनाओं और किन विचारों को वो देश के साथ साज़ा करेंगे अबस्ट भुष्ट प्रदान मंगाच्ट ने पर उस सपीछ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करल दो कर दो झाला, जो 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 जुट झाला, पाला, भघला, डो और्या। आप में दिख अगे सब्सक्राइब भाद करेंगे भालों वायवा क्या है क्युक्तिं बाप्र सब्सक्राइब बढpected क्युक्तिं बाफ्रण में बाफ्र प्रक्राइब कर दी गडिए कर्यार्ट निम्हार्ट फिए प्रिय्ध से दिए विंग फिए तरी आजिए दी यौर्सिप इार्स विए ख्रियद। मुझ वे आजिए और यौर्ट और आकाश में वी 17 हलिकॉप्टर्स कारिकरमस थल के नजदीक आते हुए और पुश्क वबर्शा कर रही हैं आकाश थे सब्सक्राइब करते हुए यह क्षण और उनके पीछे ध्रुब हेलिकॉप्टर्स प्रिख सब्सक्राइब कर दो प्रुब है कर दो तृब प्रे धान प्रेखर बाल्च सब्सक्राइब स्वार्ई पर लोग्ति उनके पार बाल्च स्वार्पटर्स भी है एम जडिया गवाना, जाल आदने को जाल कि भीधाने को प्रवाटि की तो जडिया कि टम खेड दो तो कि भीधाना कि बोड़ते हैं हुआ हो जाल अंदो चैने को प्रभ कि बोड़ते हैं आज हादी के 75 वर्ष पूर्ण होने पर इस वासियों को अनेक अनेक शुबकामनाई बहुत बहुत बधाई नसरब हिंदुस्तान का हर कोना लेकिन दुनिया के हर कोने में आज किसी ने किसी रूप में भारतियों के द्वारा या भारत के प्रती अपार प्रेम रखने वालों के द्वारा पिश्व के हर कोने में यह हमारा तिरंगा आन बान शान के साथ लहरा रहा है मैं बिश्व भर में भाले हुए भारत प्रेमियों को भारतियों को आजहादी के इस अमरित महोसव की बहुत बहुत बधाई देता हूँ आज का ये दिवस अइतिहासिक दिवस है एक पुन्य पढ़ाव एक नई राः एक नए संकल्प और नए सामर्त के साथ कडम बढ़ाने का ये शुब आउसर है आजहदी के जंग में गुलावी का पूरा कालखन संगर्ष में बिता है हिंदुस्तान का कोई कोना ऐसा नहीं था कोई काल ऐसा नहीं था जब देश वास्यों ने सेंकडो सालों तक गुलामी के खिलाब जंग न किया हो जीवन न खपाया हो यातनाए न जेली हो आहुती न दी हो आज हम सब देश वास्यों के लिए ऐसे हर महापुरुष को हर त्यागी को हर बलिदागी को नमन करने का आउसर है उनका रन सिकार करने का आउसर है और उनका स्मरन करते हुए उनके सपनों को जल्द से जल्द पूरा करने का संकल पलेने का भी आउसर है हम सभी देश वासी करतब्य पत ही उनका जीवन पत ही रहा यह देश कतग्य है मंगल पांडे तात्या टोपे भगत्सी सुखदेव राजगुरु चंदर सेखराजार अस्पागु लाखान राम प्रसाद विस्मल अंगिनत अईसे हमारे क्सांती वीरों ने अंग्रेजों की हुकुमत की नीव हिला दीजी यह रास्त क्रपग्य है उन विरांगनाओं के लिए रानी लख्सी बाई हो जलकारी बाई दुर्गा भावी रानी गाइदिन लिए रानी चैनमां पेगम हजरत महाल देलू निच्यार भारत की नारी शक्ति क्या होती है भारत की नारी शक्ति का संकल्प क्या होता है भारत की नारी क्या अगर बलिदान की क्या पराकास्टा कर सकती है वैसी अंगिनत पिरंगनाओं का स्मरंद करते हुए और हिंदुस्तानी गर्व से भर जाता है आजाजी का जंग भी लड़ने वाले और आजाजी के बाद देश बनाने वाले भी डॉक्टर राजेंद प्रशाद जी हो नहरू जी हो सर्दागल भाई पटेल शामा प्रशाद मुखर जी लालबारू सात्री दिंदाल पादिहाई जैप्रकाद नाराएं रामन और लोया आचार्य मिनोबा भावे नाराजी देश बो सुर्वनियम भारती अन गिनत ऐसे महपुरुशों को आज नमन करने का आउसर है जमाजादी के जंग की चर्चा करते हैं तो हम उन जंगलों में जीने वाले हमारे आदिवासी समाज का भी गवरव करना हम नहीं भूल सकते हैं भगवान बिर्शा मुंडा जिद्धो कानो अलूरी सिताराम राज्यों गोविन गुरों अन गिनत नाम है जिनोंने आज हादी के आंदोलन की आवाज बन करके तूर सुदूर जंगलों में भी मेरे आदिवासी भाई बेहनों में माताओं में युवकों में मात्र घूमे के लिए जीने मरने की प्रेना जगाई यह देश का सवभाग्य रहा है कि आज हादी के जंग के कई रूप रहे हैं और उसमें एक रूप वो भी था जिसमें नारायन गुरु हो स्वामी विवेकानंद हो महर्च और विंदो हो गुर्देव रविंदरा अच्टागोर हो ऐसे अनेक महापुरुष इंदुस्तान के हर कौने में हर कान में भारत की चेतना को जगाते रहे भारत को चेतनवंद बनाते रहे अमुरुत महोत्सव के दोरान देश ने पुरे एक साल जह हम बेश रहे हैं दोहजार इकीस में दांडी यात्रा से प्राड़म हुआ स्मुर्दी दिवस को समवरते हुए हिंदुस्तान के हर जिले में हर कौने में देश वाचियों ने आजाजी के अमुरुत महोत्सव के लक्षावदी कारकम किये हैं शाहिद इत्यास में इतना विशाल व्यापक लंबा एकी मकसद का उत्सव मनाया गया हो वो शाहिद पहली घटना हुई होगी हैं और हिंदुस्तान के हर कौने में उन सभी महापुरुषों को यात करने का प्रयास किया गया जिनको किसने किसी काना बस इत्यास में जगन मिली या उनको भुला दिया गया था आज देश ने खोज खोज करके हर कौने में ऐसे वीरों को महापुरुषों को त्याजियों को बनिदानियों को सत्याजियों को यात किया नमन किया अम्रुत महोस्व का दर्म्यान इन सभी महापुरुषों को नमन करने के आउसर रहा कल 14 आगस्तो भारत ने विभाजन विभीशिकाया स्मृति दिवस्भी बड़े भारी मन से रुदे के गहरे गावों को याद करते हुए उन कोटी कोटी जनों ने बहुत कुछ सहन किया था करंगे की शान के लिए सहन किया था मात्र भूमी की मिट्टी से महबत के करन सहन किया था और धैर ये नहीं खोया था भारत की प्रति प्रेम ने नई जिन्दगी की शुरुआत करने का उनकों का संकल्प नमन करने योग्या प्रेयना पानी योग्या है आज जब हम आज आति कामरत महोस्तम बना रहे हैं तो पिछले 75 साल में देश के लिए जीने मरने वाले देश की सुरक्षा करने वाले देश के संकल्पों को पूरा करने वाले देश सेना के जबान हो पुलीस के कर्मी हो शांसन में बैटे हुए बुरक्रेश हो जन प्रतिनीती हो स्थानिय स्वराज की संस्ताओं के सांसक प्रसांसक रहे हो राज्यों के सांसक प्रसांसक रहे हो केंद्र के सासक प्रसासक रहे हो 75 साल में इन सब के योगजान को भी आज स्मरन करने का आउसर है और देश के कोटी-कोटी नागरिकों को भी जिनोंने 75 साल अनेक प्रकार की कढ़िनाईयों के बीच भी देश को आगे बढ़ाने के लिए अपने से जो हो सका वो करने का प्रयास किया है मेरे प्यारे देश वाजियों 45 साल के हमारी ये यात्रा अनेक उतार चड़ाव से भरी हुई है सुख दुख की छाया मंडराती रही है और इसके बीच भी हमारे देश वाजियों ने उपलब्दिया की है पुर्शार्ट किया है हार नहीं मानी है संकल्पों को ओजल नहीं होने दिया है और इसलिए और ये भी सच्चाई है कि सेक्रों सानों के गुलामी के कालखन ने भारत के मन को भारत के मानवी की भावनाओं को गहरे गाव किये थे गहरी चोटे पहुचाई थे लेकिन उसके भीतर एक जिद्द भी थी एक जिजी विशा भी थी एक जुजून भी था एक जोम भी था और उसके कारह अभावों के बीच में भी उभास के बीच में भी और जब आज हादी का जंग अंतिम चरण में था तो देश को दराने के लिए निराज करने के लिए हतास करने के लिए सारे उपाई किये गए अगर आज आभी आई अंग्रेश चले जाएंगे तो देश तूट जाएगा बिखर जाएंगे लोग अंदर अंदर लड़कर के मर जाएंगे कुछ नहीं बतेगा अंधकार युग में भार्ट चला जाएगा न जाने क्या क्या आशंका इव्यक्त की गई थी लेकिन को पता नहीं था यह हिंदुस्तान की मिट्टी है इस मिट्टी में वो सामर्थ है जो शांथ्रकों से भी परे सामर्थ का एक अंतर प्रभार लेकर के जीता रहा है सद्यों तक जीता रहा है और उसी का परणाम है हमने क्या कुछ नहीं जेला कभी अन्न का संकड जेला कभी युद्व के शिकार हो गए आतंगवाद ने डगर डगर चुनोतियां पैदा की निर्दोष नागरिकों को मौत के घात उतार दिया गया छब युद्व चलते रहे प्राकृतिक आपदाएं आती रही सभलता विपलता आशा निराशा न जाने कितने पड़ाव आये हैं लेकिन इन पड़ाव के बीज भी भारत आगे पढ़ता रहा भारत की विविदता जो औरों को भारत के लिए बोज लगती थी वो भारत की विविदता ही भारत की अनमोल शक्ती है शक्ती का एक अतुट प्रमा है और दुनिया को पता नहीं था कि भारत के पास एक इनहरेंट सामर्त है एक समस्कार शरीता है एक मन मस्तीश का बिचारों का बंदन है और वो है भारत लोगतंत्र की जननी है मदर अब डेमोक्रेसी है और जिनके जहन में लोगतंत्र होता है वे जब संकिकर पगर के चल पड़ते हैं वो सामर्त है दुनिया की बड़ी बली सल्तनातों के लिए भी संकट का काहन लेकर के आती है ये मदर अब डेमोक्रेसी है ये मदर अब डेमोक्रेसी है ये लोगतंत्र की जननी हमारे भारत में सिज्चे कर दिया कि हमारे पांश ये अनमोल सामर्द है मेरे प्यारे देश वात्षियों पच्चतर साल की आक्रा में आसाएं अपेक्षाएं उताएं नड़ा और सब किसके बीच में अरे के प्रयांस हम जहां तक पहुंच पाए थे पहुंचे थे और 2014 में तेश वात्षियों ने मुझे दाइत में दिया आज हदी के बाद जन्वा हुआ मैं पहला व्यक्ति था जिसको लाल की ले से एक वात्षियों का गवरोगान करने का आउसर दिए लेकिन मेरे दिल में जो भी आप लोगों से सीथा हूं जीतना आप लोगों को जान पाया हूं मेरे देश वात्षियों आपके सुख्दु को समझ पाया हूं जेसकी आशा आपे छाओं के भीतर वो कौन सी आत्मा बत्ती है उसको जीतना मैं समझ पाया हूं उसको लेकर के मैंने अपना पूरा सालपन जेस्थिए उन लोगों को एंपावर करने में खपाया हूं मेरे दलीद को शोशी को मैला हो जुवा हो किसान हो तिम्व्यां हो गुरभ हो पस्चिम हो उत्तर हो तक्षिन हो समित्र का तट हो हिमालय की कंद्राय हो हर कोने में महत्मा गांजी का जो सपना का आखर इंसान की चिंता करने को मात्मा जानती की जहां कहां चाती अंतिम छोड़ पर बैटे हुए ब्यक्ति को समर्त बनाने की मैंने अपने आपको उसके लिए समर्पी की और आठ साल का नतीज़ा आठ आधादी के इसकों का अनुभाव आज पतरतर साल के पात जबहां अमर्द काल की और कडम रख रहें अमर्द काल की ये पहली प्रभाद है तब मैं एक ऐसे सामर्त को देख रहा हूँ और जिसे मैं गरों से धर जाता देख वाचियों मैं आज देख सबसे बड़ा सवभाजे देख रहा हूँ कि भारत का जन्मन आकांशी जन्मन है एस्प्रेशनल सुसाइटी इसी भी देश की बहुत बड़ी अमानत होती है और हमें गर्व है कि आज हिंदुस्तान के हर कौने में हर समाज के हर वर्द में हर तब्सके में आकांशाएं उफान पर देश का हर नागरी चीजे बदलना चाहता है बदलते देखना चाहता है लेकिन इंतजार करने को तैयर नहीं है अपनी आखो के सामने देखना चाहता है कर्टबे से जूड़ करके करना चाहता है वो गती चाहता है वो प्रगती चाहता है पत्तर साल में संज्वे हुए सारे सप्रे अपने ही आखों के सामने पूरा करने के लिए वो लालाईथ है उत्साहित है उतावला भी है कुछ लोगों को इसके कान संकट हो सकता है क्योंकि जब एक्प्रेस तल सुसाय की होती है तब सरकारों को भी तलवार की धार पे चलना पड़ता है सरकारों को भी समय के साथ दोड़ना पड़ता है और मुझे भी स्वास है यह केंगर सरकार हो, राज्य सरकार हो, अस्तानिय स्वराज के सौंसताय हो किसी भी प्रगार की साथन बेवपता क्यों न हो हर किसी को इन एस्प्रेस्टल सोसाइटी को एड्रेस करना पड़ेगा उनकी आसांग खाओं के लिए हम ज़्यादा इंतजार नहीं कर सकते हमारे इस्प्रेस्टल सोसाइटी नहीं लम्मे अर्षे तक इंतजार किया है लेकिन अर्थ वो अपनी आने वाली पिली को इंतजार में जीने के लिए मजबूर करने को तैयार नहीं है और इसलिए कि अमरित काल का पहली प्रभाथ हमें इस एस्प्रेस्टल सोसाइटी की आकांशाओं को पुरा करने के लिए एक बहुत बड़ा सुना रहा आउसर देपर क्याई मेरे प्यारे देश वाक्रियों हमने पिछले दिनों देखा है एक बहुत ताकत का हमने अरुभाव किया है और वो है भारत में सामुई चेतना का पुनर जागरा हुआ एक सामुई चेतना का पुनर जागरा आधादी के इतने संगर्ष में से अम्रत था वो अब संज्वया जा रहा है संकलित हो रहा है संकल्प में परिवर्तित हो रहा है पुर्षाद की परातास सा जुड रही है और सिध्वी का मार्ज में दर आ रहा है ये चेतना मैं समझता हूँ कि चेतना का जागरा ये पुनर जागरा ये हमारी सबसे बड़ी हमारा ये पुनर जागरा देखिए तस अगत तक लोगों को पता तक नहीं होगा शायद देश के भीतर कौन सी साकत लेकिन पिछे तीन दिन से इस प्रकार से त्रिम के जंडे को लेकर के तिरंगा की आत्रा लेकर के ड़क्चे जचल पड़ा है कि बड़े बड़े सोचल साइंस के एक्पर्ट ये भी शायद काल पना नहीं कर सकते हैं कि मेरे भीतर के अंदर कितने मेरे देश के भीतर कितना बड़ा सामर्द है एक तिरंगे जंडे ने तिखा दिया ये पनर चेतना पनर जागरन का पल है ये लोग समझ नहीं पाए है जब बेश चंता करजू के लिए हिंदुस्तान का हर कोना निकल परता है अब उस चेतना की अनुखोटी है 20-46 विजा करके Corinna Warrior के साथ कंदे से कंदा मिला करके सबस이트 हो जाता है तब चेषना की अनुबूती होती है जब द्यूज जजा करके Corinna Warrior की श्रकामना देदेक लिए देश निकल पड़ता है तब उस चेषना की अनुबूती होती है दुनिया कुरोना के कालखन में वैक्सिन लेना या न लेना वैक्सिन काम का हैज नहीं है उस उल्जन में जी रहा था उस समय मेरे देश के काउं करीपी दो सो करोड डोज दुनिया को चौका देने वाला काम करको दिखा देते हैं यहीं चेतना है यहीं सामर्थ है इस सामर्थ ने आज देश को एक नहीं ताकत दिये हैं तेरे पहरे भाईयों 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 301 महत्वकूर सामर्थ हमें देख रहा है जैसे एस्प्रिसनल सोजाईटी जैसे पुलर जागरा वैसे ही आजादे के इतने दसकों के बाद पूरे विश्व का भारत की तरफ देखने का नजरिया ब सदल चुका है विश्व भारत के तरफ गर्व से देख रहा है अपेच्छा से देख रहा है समस्याओं का समाधान भारत की तर्पी पर दुनिया खोजने लगी है दो विश्व का ये बढ़ाओ विश्व की सोच में ये परिवर्बन पत्तर साल के हमारी अनुभाव यात्रा का परणाम है हम जिस प्रकार से संकल्पों लेकर जल पड़े हैं दुनिया इसे देख रही है और आफिर कर विश्व भी उमीदे लेकर जीरा है उमीदे पुरे करने का सामत कहा पड़ा है वो उसे दिखने लगा है मैं इसे त्री शक्ती के रुप में देखता हूं तीन सामत के रुप में देखता हूं और ये त्री शक्ती है एस्परेशन की पुलर जागरन की और विश्व की उमीदों की और इस से पूरा करने के लिए हम जानते हैं जो आज दुनिया में मिस्वाज जगने में मेरे देश वास्यों की बहुत बड़ी भूमिता कि एक सोटीस करोर देश वास्यों ने कई दसकों के दुभाव के बाद स्थीर सरकार का महत्में क्या होता है राजनीतिक सिर्ता का महत्म क्या होता है को जियर के दुखात दुनिया में किस पगार के ताकत दिखातestar है नीच्यों में कैसा सामत होता है उन नीच्यों प्रविष्चों का कैसे वरौता बनता है। यह भारत दिखाया है और दुनिया भी यसे समझ रही और राजनिसिक फिरता हो नीचियों में गति शीलता हो नेड़रों में तेजी हो सर्व व्यापफता हो सर्व समाज़ेशना हो तो विकास के लिए हर कोई भागीदार बनता है हमने सब का साथ सब का विकास का मंत रहे दे कर रहे हम चले थे लेकिन देशते ही देखते देश वासियोंने सबका विस्वार और सबका फ्रयाज से उसमें और रंग भर दीए है हर इसलिए हमने देखा है हमारी सामोहित शामर्त कर दो हमने देखा है आज हादिक अमर्त पहुत जिस प्रकार के बनाया था जिस प्रकार के हाद अहल दी लेना है 75 अमर्त श्रवर बनाने का भ्यान चल रहा है गाउं गाउं के लोग जूट रहे हैं कार सेवा कर रहे हैं अपने प्रेतों से अपने गाउं में जल सवरक्षन के लिए बड़ा भ्यान चला रहे हैं और इसलिए भाईयो बैनों चाहें स्वच्छता का भ्यान हो चाहें गरीवों के कल्यान का काम करें देसाज पूरी शक्तिशा आगे बढाता है लेकिन भाई योगा है न हम लोग आजहादी के अमरी काल में हमारी 75 साल की यात्रा पर उसका गवरोगानी करते रहेंगे अपने ही प्रीट ठपते रहेंगे तो हमारे सपने कहीं दूर चले जाएगे और इसलिए 75 साल का काल संस कितना ही शांदार रहा हो कितने ही संकटों वाला रहा हो कितने ही चुनोते वाला रहा हो कितने ही सपने अधुरे बिखते हो उसके बावजुद आज जब हम अमरी काल में प्रवेश कर रहे हैं अगले 25 वार हमारे देश के लिए अत्यनत महत्व पूरा और इसलिए जब आज मेरे सामने लाल की दोश पर से एक सो तीस करोर देश वाचियों के सामर्चा का स्मरण करता हूँ उनके सप्रों को देखता हूँ उनके संकल्पों के अनुभूत ही करता हूँ वाप साथ जो मुझे लगता है आने वाले 25 साल के लिए हमें उस पांच पंच प्राण पर अपनी शक्ति को केंदित कर गी अपने संकल्पों को केंदित करना होगा अपने सामर्थतों केंदित करना होगा और हमें उन पंच प्राण को ले करके तोजार से साल होगे आजहदी के दिवानों के सारे सपने पूरे करने का जिम्मा उठा करके चलना होगा जब मैं पंच प्राण की बात करता है तो पहला प्राण अब देश पड़े संकल्प लेकर के ही चलेगा पहाँ पड़े संकल्प लेकर के चलना होगा और वो बड़ा संकल्प है विक्सित भारत अब उसके कुछ कम नहीं होना है बड़ा संकल्प लेकर दूतरा प्राण है किसी भी कौने में हमारे मन के भीतर हमारे आदतों के भीतर गुलामी का एक भी आउश अगर भी अभी भी है तो उसको किसी भी हालत में पचने नहीं देए अब सब्सक्रतिशत शब्सक्रतिशत सेंकलो साल की गुलामी ने जहां में ज़तर कर रखा है अने हमारे मन उभाव को बात करके रखा हुआ है हमारी सोच में विकृतियां प्रादा करके रखी है हमें दुलामी की छोपी सी छोपी चीज़ में कहीं नज़राती है हमारे भीतर नज़राती है हमारे आस्पास नज़राती है हमें उससे मुक्ति पानी ही होगी यह हमारा दूसरी प्राण शक्ति है पीसरी प्राण शक्ति हमें हमारी विरास्त पर गर्व होना चाहिए हमारी विरास्त के प्रती जो कि यही विरास्त है जितने के भी भारत को स्वानिम काहद दिया और यही विरास्त है जो समन्या गुल्दुगुल परिवर्कन कर देगी आदत रही है यही विरास्त है जो काल भाय चोड़ती रही है निच्ट नूतन स्विकांती रही है और इसलिए इस विरास्त के प्रतीम हमें घर्व होना चाहिए चौथा प्राण वो भी उतनाई महत्वकूर है और वो है एकता और एक जुटता एक सो तीस करोर देश्वाचियों में एकता न कोई अपना न कोई पराया एकता की ताकत एक भारक स्रेश्ट भारक के सपनों के लिए हमारा चौथा प्राण और प्राण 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 है नागरीकों का कर्टब्य है नागरीकों का कर्टब्य है जिसमें प्रधान मंत्री भी भार नहीं होता है मुख्यमंत्री भी भार नहीं होता है वो भी नागरीकों का कर्टब्य है कि हमारे आने वाली प्रधी साल के सपनों को पूरा करेख लिए एक बहुत बड़ी प्राण शर्ट प्राण कि मेरे प्यारे देश स्वागिए जब सपने बड़े होते हैं जब संकल्प बड़े होते हैं तो पुर्शार्थ भी बहुत बड़ा होता है शक्ती भी बहुत बड़ी मात्रा में जूट है हr식 कर सकता है देश के का चालीश बयादिश के कालखन को याद कि जिए को सब्सक्ना कि खड़ा हुआ था कि, so I say किसे ने आदमे जाडू दिया था, किसे ने तकली दीठी, किसे ने रैट या लिया था, किसे ने सत्याग्रा का मान चुना था, किसे ने संगष का मान चुना था, किसे ने कांग्ती की वीरता का राफ्ता चुना था, लेकिन संकल्प बड़ा था आध्यादी, और आगर देखि अगर संकल्प चोटा होता सिमीत होता तो शायर आज भी संगत करने के दिन चालू रहें लेकिन संकल्प बड़ा साथ तो हमने हांसिल की जारा तो मेरी बहुरु देश्वासित अब आज जम अमुत काल की पहली प्रभाद है तो हमें इत्ती साल में किसी भारत को नाके रहना है अपनी आंखों के सामने और जब इस वाइस प्रती साल के नौजवान मेरे देश के मेरे सामने है मेरे देश के नौजवानों जब देश आधादी के पत्ता सौ साल मनाएगा तब आप पचास पच्पन के उप्रियों को मर्लब आपके जीवन का इस्वानिम्साल आपकी उमर के ये 25-30 साल भारत के सपनों को पूरा करने का साल आप संकल को लेकर के मेरे साथ चल पढ़िये साथियों तिरंगे जंडे के सपक लेकर के चल पढ़िये हम सब परी ताकत से लगया है बगा संकल मेरा देश पिक्सित देश होगा टेबलब कंडरी होगा विता कहरे परामेटर में हम मानव केंडरी व्यवस्ता को विश्पित करेंगे हमारे केंडर में मानव होगा हमारे केंडर में मानव की आशा आकांक शाय होगी हम जानते हैं हारत जब बड़े संकल्प करता है तो करके भी दिखाता है जब मैंने यहां स्वच्चता की बाद कहीं पेरी पहले बाद कर देश गल्ब पड़ा जिससे जहां हो सका स्वच्चता की वाड़ आगे बढ़ा और गंदगी के पती नभ्रत एक शफाव बनता गया यही तो देश है जिसको करके दिखाया है और कर भी रहा है आगे भी कर दा यही तो देश है जिसने वैक्षिनेशन दुनिया दुनिजा में भी 200 करोड का लग्स पार कर लिया समय सीमा में कर लिया पुरा ने सारे रेकोर्ड तोड़ के कर लिया यह देश कर सकता है हमने काई कि आफे देश को थाड़ी के शेल पर हम बुजारा करते हैं जाड़ी के के लिए और कैसे बढ़े दस प्रतिशत इथे नौल ब्लैंडिंगी का सपना बढ़ा लगता था पुराना इत्याद बताता था संभव नहीं है लेकिन समय से पहले दस प्रतिशत इथे नौल ब्लैंडिंग करके देश ने इस नफने को फूरा लगता है हाई करोड लोगों को इतने कम सबी में विज्वी कनेक्शन पहुंचानी को था काम नहीं तो देश ने करके दिखाया है लाखों परिवारों के घर में जल से नल बड़ से जल नल से जल पहुंचाने काम आज देश तेज ब्यतितिसे कर रहा है फुले में पहुच्ट मुक्ती भारत के अंदर आज हो पाया है मेरे पैरे देश्वासियों कि अनुभर कहता है एक बार हम सब संकल्प लेकर करके चल पड़े तो हमने धारिक लक्षों को पार बना हो टेश में नए मेडिकल कॉलेज बनाने का इरादा हो कोफ्टरों की तैयरिक करवानी हो हर प्षेत्र में पहले जिपी बहुत बड़ी है और इसलिए मैं करता है अब आने वाले प्रती साल बड़े संकल के दो यही हमारा प्रांग वही हमारा प्रणवी होना चाहिए दूसरी बात मैंने कही है उस प्रांग सब्सक्राइब की मैंने चर्चा की है गुलामी की मांशिक्ता भी तो चोचियों अब भाईयों कब तक दूनिया के सेटिपिकेट पर हम गुजारा करेंगे कि हम अपने मानथ नहीं बनाएंगे कि अच्च्छों करों के बेश अपने मानथों को पार करने के लिए पुरसाथ नहीं कर सकता है हमें किसी भी हानत में औरों के जैसा दिखने की कोशिश करने के जरूत नहीं है हम जैसे हैं वैसे लेकिन सामर तरके साथ खड़े होगे यह हमारा मिजाद है हमें जुनामी से मुट्पी चाहिए हमारे मन के भीतर दूर दूर साथ सबंदर के नीचे भी जुनामी का तत्व नहीं बच्च रहना चाहिए और मैं आशा देखता है जिस प्रगार से नहीं राष्टिय शिक्षानिती बनी है जिस मन्थन के साथ बनी है कोटी कोटी लोगों के फिचार प्रवा को संकलित करते हुए बनी है और भारत की धर्टी की जमीन से जुड़ी भी फिचानिकी बनी है कि रस्कस हमारी धर्टी के मिलें हमने जो कौशल्य परवल दिया यह एक ऐसा सामर्त है जो हमें गुलामी से मुक्षी की ताकत देखा है है हमने देखा है कि कभी कभी को हमारी टैलेंट पांशा के बंदरों में बन जाली है कि यह गुलामी की मांसीत्ता कर प्रणाज है हमें हमारे देश के हर बाशा पर गर्व होना चाहिए हो हमें बाशा आती हो या ना आती हो लेकिन मेरे देश की बाशा है मेरे पुर्वे जोने दुनिया को दी हुई यह बैस्नाजाब है हमें गर्व होना चाहिए कि मेरे साथ जो आज डिजिकल इंडिया का रूप हम देख रहे हैं कि स्टार्टर देख रहे हैं कौन लोग है यह वो टैलेंट है जो टियर टू टियर फ्री सिजी में किजी गाउं प्रिवाद में बती हैं यह उन्हारे नंदमार है जो आच नहीं नहीं खोश के साथ दुनिय के सामने आ रहे हैं कुलामी की मान सीता है कि हमें उसे देनी पड़े अपने सामर्थ पर ध्रवसा करना है प्रूसरी एक बाद जो मैंने कहीं तीसरी मेरी प्रांशक्ति की लास ओ है हमारी बिरासत को है हमें गर्व होना चाहिए है जब हम अपनी धर्ति से जुड़ेंगे जब हम अपनी धर्टी से जुड़ेंगे तभी तो उंचा उड़ेंगे और जब हम उंचा उड़ेंगे तो हम विश्व को भी समाधान दे पाएगे हमने देखा है जब हम अपनी चीजों पर जड़व करते हैं अज दुनिया होलिस्टिक हेल्ट केर की चर्टा करती है तो उसकी नजर भारत के योग पर जाती है भारत के आईवेट पर जावते हैं भारत की होलिस्टिक लाइफस्टाइम के पर जाती है यह हमारी जिरासा के हम जो दुनिया को दे रहे हैं दुनिया आज उससे प्रभावित हो रही है हम हमारी दाकत देखिये हम दो लोग है जो प्रकृति को साथ जीना जाने त्य प्रकृति को प्रेट कर रहा है आज विश्ट को पर्योड़े जो थी क्युक्त जोगरियोर्मकी समजियां के जाता है को हम direct चुण लाइफ मिशं सब्सक्रान, मूता, मिलेश हमारे नहीं हर दो घर्बर की चीज रही है है कि हमारी विरास्त है हमारे छोटे किसानों के परिशन ते छोटी ज़ोड़ी के कुष़ों में अल्ने खुलने वाली हमारे अच दुनिया अंतरा हुआ इस तरह बिले जिएर मनाने के लिए आगे बढ़ रही है वहला हमारी व्राइगत तो आज दुनिया हम उस पर गर्वा क को कि हैं कि हमारे पास कि दुनिया दुपाच को तो देना है हमारा जामा वेलुसी जामा जित के चर्चा हो रही जातों की और यह सामुनी की कर दो अगारियोन से माता वहनों के त्यास वलिदान के कारण परिवार लामिकी जो विक्षिक हुई ये हमारी विरासत पर हम जर्व कह से हुआ है हम वो लोग है जो नर में नारायन देखते हैं हम वो लोग है जो नारी तो नारायन ही कहते हैं हम वो लोग है जो पौधे में परमात्मा देखते हैं हम वो लोग है जो नभी को मा मांते हैं हम वो लोग है जो कंकर शंक में हर कंकर में शंकर देखते हैं यह हमारा सामर्थ है हर नदी में मां का रूप देखते हैं पर्यावरण की इतनी व्यापक्ता विशालता कि हमारा गवरों हम विश्व के ठामने जब खुद गर्व करेंगे दुनिया करेंगे हम वो लोग है जिसने दुनिया को वथुदेव पुद्रमकम का मंत्र दिया है हम वो लोग है जो दुनिया को कहते हैं एककम सत्वित्प्रहा बदवा बजनती आज जो होलिय जयंजाओ का जो संकत चल रहा है तुछ से बड़ा मैं हूं यह जो तनाव का कारण बना हुआ है रासाद मारे पास हैं जो कहते हैं जांतार आर लोग इसको अलगर इस तरीके से कहते हैं जो सुमाघा है हम लोग हैं जो कहते हैं यह कुंदे।। ऑ् जया कहने वाले हम लोग हैं वोग हैं जिज्धर द्निया कामना करते हैं तबते हैं चरफ ऑनुने संतू चर्भेय संतु दिरावया अब सब्सक्राइब आरोगे की बात करना यह हमारी विरासत है और इसलिए हम बड़ी शान के साथ हमारी विरासत का जर्व करना दीखें प्राण सकती है हमारी हमें पर्टीस दांगे सकना पुरा करने जरूरी है उसी प्रकार से मेरे प्यारे देश वास्यों एक और महत्यकों विच्छा है एकता एक जूटता इतने बड़े देश को उसकी भीवी पेता को हमें सेलिप्रेट करना इतने पंज़ परमपराएं कि हमारे आन बान शान है कोई नीचा नहीं कोई उंचा नहीं है सब परावर है को मेरा नहीं क को पराएं कि अपने हैं वाव। प्राणतलिए कर्मेदी एकषा की निवरा दाम ही लाटी जया कि पेटे पिटी एक समान होगे अगर वेटेक एखती समान नहीं होगे तो एक्ता के मंद्र नहीं पूश्व करते हैं जिन्डर इप्वलीफी वारी एक्ता इप्वली एग्ता की बात था से अगर हमारे एक ही परामिटर हो एक मांदन हो इस मांदन को हम कहें इंडिया पर दो कुछ भी कर रहा हूं जो भी है कि एक का राता खुछूजए जाया है हमें एक का यसको पकड़ा है थो जु कि हम समार के अंदर पुचने मेरे पेले के भेज़ भावों थे हम सब की पूजारी बने रमयेर जैते कहते हैं स्रमिक का सम्मान यह हमारा स्वाथाव गुणाए लेकिन भायु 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 नो मैं लाल के लिए से मेरी इट पीड़ा और कहना चाहिए यह दर्द में कहना नहीं लेगा मैं जानता हूँ तो शायद लाल किले का विशाए नहीं होता है लेकि मैंने भीतर का जर्द में कहां कहुँआ यह देश्वाश्यों के सामने नहीं कहुँआ तो अहां कहुँआ और वह है किसी ने किसी का रहा है हमारे अंदर एक ऐसी विक्रुती आई है हमारी बोल चाहिए हमारी बहवार है हमारे कुछ शब्दों हम नारी का प्मांग करते हैं कि अग्यां कि अग्यां कि अग्यां कि अग्यां कि स्वभाव से संस्कार से रोज मरा की जिन्दगी में नारी को अप्मानिक करने वाली हर बात से मुक्ति का अधनिकल के नहीं सकते हैं कि नारी का गव्राव राज के सपने पूरे करने में बहुत बड़ी पूंची बनने वाला यह सामर्थ में देख रहा हूं और इसलिए मैं इस बात आग रहे हुए मेरे प्यारे देश वाची मैं पांचवी प्रांशक्ति की बात करता हूं और वो पांचवी प्रांशक्ति हैं नागरीत का करतव्या दुनिया में जिन जिन देशों ने प्रगति की हैं जिन जिन देशों ने कुछ एटिव की आघा जिक्ति के जीवन में भी जिसने हैं जिन जिसने हैं कुछ बात उखर करके सामने आती है एए अनुशाचिव जीवन दूसरा प्रतव्या के प्रति समर्त ऑख प्रतिकी की जिवन की शपलता हो सबाच की हो परिवार की हो राष्च यह मुल्वुत मार है यह मुल्भुत पान शक्ति है और इसलिए हमें कर्टब्य परबल देना ही हो यह साथन का काम है कि विजनी 24 जंटे पहुंचाने के लिए प्रयास करें लेकिन यह नागरिप का कर्टब है कि जितनी ज्यादा यूनित विजनी बचा सकते बचाए हर खेट में पानी पहुंच जाना सरकार की जिम्मेवारी है सरकार का प्रयाँ था लेकिन और ड्रॉप बॉर क्रॉप पानी बचाते हुए आगे बढ़ना मेरे हर खेट से आवाज इतनी चाहिए केमिकल मुक्त खेटी और यह निस पार में प्राकुरती खेटी यह हमारा कर्टब रहे है काथियों कि कहें पुलीस हो या पीपल शांसक हो या प्रशासक यह नागरी कर्टबे से कोई अक्षूता नहीं हो सकता है हर कोई अगर नागरी के कर्टब्यों को निभाएगा तो मुझे विश्वात है कि हम इच्छित लक्ष को प्राप्त करने में समय से पहले सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं मेरे प्यारे देश्वात हुआ मर्शी अर्विद्धों की जंद जंती की है तो उस महापुर्श के चरणों में नमन करता है देखें हमें उस महापुर्श को याद करना होगा जिनोंने कहा था स्वदेशी से स्वराज स्वराज से स्वराज यह उनका मंत्र है हम सब को सोचना होगा कि हम कब तक दुनिया के और लोगों पर निर्फर रहें कि हमारे देश को हो अन्सक्राइब को अभिष्टरस करते हैं ऐस ने तैकर कर लिया हमारा द्ट हम कुद परेंगे उसने करके दिखाया Christmas यह अगहां ऑले एक लनकम लेते हैं तो की होता है और इसे लिए की आट्मनिरवर भारति कि हर मानदरित का हर सरकार का समाज के हरिकाई का ये दाइश को बन जाता है ये आत्मंदिर पर भारत इस सरकारी एगेना सरकारी कारगम नहीं है ये समाज का जन अंदोलर जिसे हमें आजे बताना मेरे साथ्यों आज जब ये बात हमने सुनी आज आज आजी के 75 साल के बाद जिस आवाज को सुनने के लिए हमारे काम सरफ रहे तो 75 साल के बाद वो आवाज सुनाएजी पहली बार मेड इन इंडिया तोपने किया कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको ये बात आवाज उसे नई तकत नहीं और इसलिए मेरे पेरे भाई वेहनों के आज मैने रिदेश के से ना के जवाणों का रवेश करत दन आत्र चिंस मेरी अहां भार की बात को संगेटी स्वून का साहस के सोरुत मेरी सेना के जवानों हम देस City आनकोने के 70 घंबबारी के कि छोती सेना का जवान मौत मुठ़्े में लेकर करके चलता है मौत और जिन्रगी के बीच में कोई कासला ही नहीं होता है जब बीच में डेद करकर ख़ड़ा होता है और वो मेरा सेना का जबान टाए करें कि हम तीन सो ऐसी चीज़ों अब लिस्ट करते हैं जो हम विदेश से नहीं लाएंगे हमारे देश की यह संकल्प छोटा नहीं है मुझे इस संकल्प में भारत के आत्मन निर्फर भारत के उज्जिवल भविश्के वो भीज मैं देख रहा हूं तो इस सपने को बटबुक्ष्मत परिवेश्टित करने वारे हैं चल्यूट चल्यूट मेरे सेरार के दिकारियों को चल्यूट मैं आज मेमे छोटे छोटे बालतों को पांच साथ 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 याई के बादों उनको भी सहलीूट करना जाएं उनको भी सलाम करना जाएं जब देश के सामने केतना जगी मैंने ने सेंट लोग परिवारों से सुना है पांच पांच साथ साल के बच्चे घर में कह रहे हैं जब हम विदेशी खिलोने से नहीं खेलेंगे पांच साल का बच्चा घर में विदेशी खिलोने से नहीं खेलेंगे यह जब सब संग्चल्प करता है तब आज कंदिर पर भारत उसकी रगों में दोड़ता है आज देखिए एक लाज करोड रुप्या दुनिया के लोग हिंदुस्तान में अपना नसी वजवाने आ रहे हैं टेक्नोलोजी करके आ रहे हैं रोजगार के नहीं आउसर बना रहे हैं भारत मैनुफेक्टरिंग हब बनता जा रहा है आप में निरुभर भारत की धुनियाद बना रहा है आज इलेक्ट्रानिक गूर्स मैनुफेक्टरिंग हो मोबाइल फोन का मैनुफेक्टरिंग हो आज देश बहुत तेजी से प्रगणि करता है जब हमारी में दुनिया में जाता है कौन हिंदुस्तानी होगा जिसका मन आस्मान को नच्छुता है आज हमारी मेट्रो कोचिश हमारी बंदे भारत रहें इस्व के लिए आकरशन बन रहा है मेरे प्यारे देश वास हमें आत्मने रभर बनना है हमारे एनर्जी ज़क्टर हम कद दर एनर्जी के ज़क्टर में इसी और डिपेंडेंट रहें और हमें सोला का शेत्र हो स्पिन अनर्जी का शेत्र हो रिडियोवेल के और भी जोड़ाफ्ते हो मिशन हाइड्रोजन हो पायोफुरेल के कोशिश हो इलेक्रिक वेहिकल को जाने की बात हो हमें आत्मंदिर भर बंद करके इनी प्रवत्तों को आगे पथाना होगा मेरे प्यारे ऑगा अ झाज बराकोंति क्रेटी ढीति को आत्मंदिर घरत अक्मान मांच है, और tears मैं नइर फञील Cyrus वें अमिदि आशा लेकर क्या है, लेकिन प्राक्र यह स्थे खष्यीं केमिकस्प्री खष्यी आत्मंदिर भर को ताकत देृची है, आज में रोजगार के खेत्रब खेत्र बहुत तेजी से खुल रहे हैं भारत ने नीतियों के द्वारा पेश को खोल दिया है लौन की बहुत दुनिया में सबसे प्रगतिशिस पॉलिस से लेकर के आये हैं हमने तेश के नवजमानों के लिए नए द्वार खोल दिये हैं कि मुरें जारे भाईयों बहने हैं मैं प्राविट सेंटर को भी आवाहन करता है आएए हमें वीश्व में आ जाना है आत्मंदिर भर भारत का यह भी सपना है कि दुनिया को भी जो आवश अपना है उसको पूरा करने में भारत पीछे ने जाए हमारे लगूत योग होए हमें दुनिया में जाना हो हमें स्वदेशी पर धर्व करना हो मेरे प्यारे देश वासियों हम बार भार लाल बादु सास्ट्री जी की यागता है जाए जवान जाए बिशान का उनका मंत्र आज भी देश के लिए प्रेना है पात्रा अटल्विहरी वाच्पाईजी ने जा उसको प्राफिक था लेकिन अब अम्रित काल के लिए एक और अनिवार्यता है और वो है जय अनुसंद्धान जय जवान जय किसान जय विज्ञान जय अनुसंद्धान इनोवेशन और मुझे मेरे देश यूपीडी में भरोजना है इनोवेशन की तांकत देखिए आज हमार इपी आई भी हमारा डिजीटल प्वेमेंट फिंटेक की दुनिया में हमारा साल आज वीश्व में रियल टाइम 40% अगर डिजीटल फाइनांशल का ट्रेंजेक्शन होता है मेरे देश में हो रहा है हिंदुस्तान ने करके देखिए मेरे प्यारे ये स्वास्यों हम हम फाइव जी के दौर की और कदम रख रहे हैं बहुत दूर इंतजाव नहीं करना हो हम कदम मिनारी वाले हैं हम आपके जल फाइबर गाउं गाउं में पहुंचा रहे हैं डिजीटल इंडिया का सपना गाउं से गुजर्रेगा ये मुझे पुरी पुरी जानकारी आज मुझे फुझी है हिंदुस्तान के चार लाग सपामन सभी सेंटर गाउं में विष्जित हो रहे हैं गाउं के नवज़वान बेटे बेटियां और सब्सक्रां घर्वगर कर सकता है कि गाउं के चेट्र में जाराओं डिजीटल एंट्रफ्रें का तयार होना और सारी सिवाएं लोग गाओं के लोग उनके हां लेने के आदि मिल्जा है यह अपने आप में टेक्नोलोजी हब बेंदे की भारत की जो ताकत है बेरे प्यारे देश्वार्ची इजो डिजिटल इंडिया का मुव्मेंट है जो सेमिकंडर्टर्टर्टि और हम कदम मांद रहे हैं अब तेकल फाइबर का नेट पर भिषाएं यह फिरब आदि इनित्ता की पहचान है ता नहीं है तीन बड़ी त्याकते इसके इंदर समाय हुआ है। तिक्षा में आमुल्च उल्क्रांती ये डिजिटल माधन से आने वाला है। मानुव जांत के लिए टेकेड का समाय हुआ है। तो ये टेकेड के लिए तो ये टेकेड जिसका मन टेकेड से जुड़ा हुआ है। पुरा खेत्र का भुतास कर रहे हैं। युआ पुड़ी के लिए अवसर लेकर क्या रहे है। स्पेश मिशन की बात हो। हमारा डीर ओसन मिशन की बात हो। संबंद की गहराय में जाना हो। यहां में आसमान को चुना हो। यह नए खेत्र हैं जिसको लेकर के हम आगे बढ़ रहा है। मेरे प्यारे देश बात की है। हम इस बात को न भुले। और भारत में सद्धियों से देखा हुए। कैसे देश पे कुछ नमुना रूप कामों की जरूत होती है। कुछ बड़ी-बड़ी उंचाईयों की जरूत होती है। स्था सांत ठरातल पर मजबूती बहत आवश् भारत की आर्थित व्युताथ के संभावनाय ठरातल की मजबूती से ब्रिद होती है। और इसलिए हमारे छोथे पूर उद्धियमी उनका सामर्क है। हमारे लगूत्यों कुटिरूत्यों श्मुक्षों सुप्षम उद्यों रेडि पत्री वाई लोग घरों में काम करने वाले अटो रिछाशा आने वाले और सेवाइच देने वाले यह समार के जो सख्ष बड़ा पत्ता है इसका सामर्दमान होना हारत के सामर्द की जरणी है और इसलिए हमारे आर्थिक लिकांट की यह जो भूलभू जमीनी ताकत है उस ताकत को सरवादिक पल देने की दिशा में हमारा प्रयाश चल दा है कि मेरे प्यारे देश वाचियों हमारे पास 45 साल का अनुभाव है हमने 45 साल में कई सारी शिद्धिया भी प्राप्ट की है हमने 45 साल के अनुभाव में नए सपने भी संजोये हैं एक लेकिन अमृक चाल के लिए हमारे मानो संसाधर का आप्तिमम आउककम कैसे हो हमारी प्राक्रतिक संगृदा का आप्तिमम आउककम कैसे हो इस लक्ष को लेकर के मैं चलना है और तब आपने देखा होगा आज अदालत के अंदर देखिए हमारी वक्ली के शेत्र में काम करने वाले हमारी नारी शक्ति इस ताकत के साथ नजर आ रहे हैं आप ज्वामिश शेत्र में जन्प्रतिय के रुख पे देखिए हमारी नारी शक्ति इस बिजात से समर्खे जहाऊं से अपनी गाउं की समस्याओं को सुछने में लगी आज ज्यान का शेत्र देख नीजिए हमारे देश की नारी शक्ति शिनमोर में जरा रहे हैं आज हम कुलिस में देखे हमारी नारी शक्ति लोगों की सुरफच्छा की जिम्देवारी उठा रही है हम जीवन के हर खेत्र में देखे है फेलपुर का मादान देखे या युद्द की भूमी देखे है भारत की नारी शक्ति एक नए सामरत नए विश्वाथ के साथ आगे आ मैं इसको भारत की पततर साल की जो यात्रा में जो योगदान है उसमें अब कई बुना योगदान आने वाले पती साल में मैं मेरी नारी शक्ति का देख रहा हूं मेरी माताओं बेहनों का मेरी बेटियों का देख और इसलिए यह सारे हिसाथ किताब से उपर है सारे आपके परामिटर से अतिरिक्त है हम इस पर जितना ध्राम देंगे हम जितने ज्यादा आउसर हमारी बेटियों को देंगे जितने सुविधाएं हमारी बेटियों के लिए पेंडरिक करेंगे आप देखना वो हमें बहुत कुछ लोटा कर देगे वो देश को इस मुचाएं पर ले जाए इस अमरित कांग में जो सपने पूरे करने में जो महनत लगने वाली है अगर हमारी नारी शक्ति की महनत जूड़ जाएगी तो हमारी महनत कम होगी हमारा समय सीमा भी कम हो जाएगी हमारे सपने और सेजस्वी होंगे और अवजस्वी होंगे और जाइवित क्रमान होंगे और इस लिए आईए साथ यूप हम जिम्मेवारियों को देके आगे तो मैं आज भारत के समयधान के निर्माताओं का भी धन्यवाद करना चाहिए तो उन्होंने जो हमें फैटल स्प्ट्र दिया उसके स्पिरीट को बनाते हुए उसकी भावनाव कादर करते हुए हम कंदे से कंदा मिला करके इस अम्रिक काल में चलेंगे तो सपने साकार होकर के रहेंगे कारे कम भीन नो हो सकते हैं कारी शेली भीदय नो हो सकते हैं लेकिन और का उपक ANY गल्त में नहीं होड़े रास्ताल लिए अपने भीद रहे आगये हुए हम एक ऐसे यूप की अंद裡 आगे पूरे मुझे आ ग़े मैं गुजरात का मुझमन्तुती आज यह आजरे मैं हमारे विजार की सरकार नहीं थी लेकिन मेरे गुजरात में हर जगा पर मैं एक ही मंत्र लेके चलता था कि भारत के विकाश के लिए गुजरात का लिए भारत का विकाश हम कहीं पर भी हो हम सब के मनमस्किस के में रहना चाहिए हमारे देश के कई राच्य हैं जिन्नोंने देश को आगे बनाने में बहुत भूमिक आजाद हैं नेत्रुत्म किया कई खेत्रों में उद्हारून काम भी यह हमारे फैडरलिजम को ताकत देते हैं कि लेकिना राच्य को लगना चाहिए में आगे निकल गया या मैं इसनी मेहनद करूंगा मैं आगे निकल जाओंगा उसने ये तक अच्छे काम किये हैं मैं 15 अच्छे काम करके दिखाऊंगा उसने तीन साल में पुरा किया है मैं दो साल में करके दूखाऊंगा हमारे राज्यों के बीश में हमारी सर्विस सरकार की सभी काईयों के बीश में वो स्पर्धा का वातावान चाहिए जो हमें विकास की नई उचाईयों पर ले जाने के लिए प्यास करें मेरे प्यारे देश्वास्यों इस पतीस पर्ष कामर्ट काल के लिए जब हम चलता करते हैं तब मैं जानता है चुरोविया अनेज है मर्यादाएं अनेज है मुसीबते भी है बहुत कुछ है हम इसको कम नहीं आखके राक्ते खोटते हैं लगातार कोशिच कर रहे हैं लेकिन दो विश्यों को तो मैं यहां आज कर्चा करना चाहता हूँ करते हैं अनेज ही जुआ पर हो तकंगेids लेकिन मैं भी समय की सिमा के कारड़ा है दो विश्यों पर चाहता हूँ और मैं मानता हूँ हमारे सारे चुनावशियों को कारफ विकुलूपियों के कारड़ बिमारियों के कार्व इस 25 साल का मृत कार उस पर शायद अगर हम ने रहते समय रहते नहीं चेते समय रहते समाधान नहीं किये तो वो ये विक्रार रूप ले सकते और इसलिए मैं सब की चर्चा न करते हूं तो उपर जिरूर चर्चा दुना चाहिए एक है पस्ता चाहिए दूसरा है हाई खति जावाग परिवारवाग भारत जैसे लोग तंद्र में जहां लोग गरीबी से जूज रहे हैं जब यह तरफ से देखते हैं एक तरफ लोग है जिनके पास रहने के लिए जगा नहीं है जिनको अपना चोरी किया हुआ माल लखने के लिए जगा नहीं है कि अच्छी नहीं है और इसलिए हमें प्रस्ताचार के खिलास पूरी ताकत से लगदार है पिछले आज परसों में तारिक बेनिफिट नास्पर के द्वारा आधार मोबाईल इंसानिस आधूनिक व्यवताओं को उप्योप करने हुए कि दो लाग करोड की जो गलत हातों में जाते थे उसको बचा करके देश की भराई के लिए काम लागा नहीं हम सपन हुए जो लोग पिछली सरकारों में बैंकों को लूप लूप करके भाग दे उनकी संपत्या जब्त करकर के वापिस लाने की कोशिश कर रहे हैं कईयों को जरों में जिने के लिए मजमूर करके रखा हुआ है हमारी कोशिश है जिनोंने देश को लूता है उनको लूताना पड़े वो स्थिक्य हम पादा पड़े हाई यू बहनों अब प्रस्टाचार के घराथ मैं साथ देख रहा हूं कि हम एक नेना एक तालखन में कदम रख रहे हैं बड़े बड़े शरम चमरबंदी भी बच नहीं पाएंगे इस बिजात के साथ परस्टाचार के खिलाफ एक निर्णा एक तालखन के भूंगुत्तां कदम रख रहा है और बनार के लिए की प्राचीर से बड़ी जिम्मेवारी के साथ क्या रहा हूं और इसमें भाईयों वहनों वह तो बीगुल बजा के चलिए रश्टाचार जीमत की तरह देश को खोखला कर रहा हूं मुझे इसके खिलाब लड़ाई लड़ी निर्णाई को तेज करना है निर्णाई मोड पे लिटर के ही जाना है तब मेरे 120 करोड देश वाज़ी आप मुझासिर वाज़ी आप मेरा साथ भी मैं आज आपसे साथ मांग रहा हूं आपका स्योग मांग रहा है ताकि मैं इस लड़ाई को लड़ता हूं इस लड़ाई को देश जित पर और सामान नागरी की जिन्दगी रस्टाचार ने तबाह करके रखी हुई है मैं मेरे इन्सामान निलागरी की जिन्दिगी को फिर से आनवान शान के लिए जीने के लिए राश्टास बनाना चाहता है और इसलिए मेरे प्यारे देश वासियों ये चिंतर करीश है कि आज देश में रस्टाचार के प्रती नफ्रत तो दिखती है जत्त भी होती है लेकिन कभी-कभी प्रस्टाचारियों के प्रती उधारता बरती जाती है किसी भी देश में ये थोभाने देगा कौट तहीं लोग तो इतनी भेशन भी तक करे जाते हैं कि कौट में सजा हो तुकी हो प्रस्टाचारी शित्व हो तुका हो जेल जाना तय हो चुका हो, जेल गुजार रहे हो, उसके बावजुद भी उनका महिमा मंदन करने में लगे रहते हैं, उनकी शान सौकत में लगे रहते हैं, उनकी प्रतिश्चा बनाने में लगे रहते हैं अगर जब तक समाज में गंजलीकी के प्रति नफ्रत नहीं होती है, तक रच्छाचार और प्रस्चारी के प्रति नफ्रत का भाव पैदा नहीं होता है। सामाजित रुख्षे उसको नीचा देखने के लिए मजबूर नहीं करते हैं तब तक इगमान स्रीटा खत्प होने वाली है और इसलिए प्रस्टाचार के प्रतिभी और प्रस्टाचारियों के प्रतिभी हमें बहुत जादूरुत होने की जरुए है दूसरी एक चर्चा मैं क खेथर की बात करता है। जी नहीं सुर्भाद्गय से राजिरीटिक खेथर की उस बुराइने इंदुस्तान की हर सौनुस्थाओं में परिवारय बाद को कोोशिित कर दिया है। परिवारबाद। अमारी अने सौनुस्थाओं को अपने में लपेटे हुए और उसके कारण मेरे देश की टैलेंट को नुक्षान होता है मेरे देश के सामर्ष को नुक्षान होता है जिनके पांस अउसर की संभावनाए है परिवारबाद भाई भतिषी के बाद बाहर रह जाता है प्रस्वाचार का भी कारण ये भी एक बन जाता है ताकि उसका कोई बाई प्रतिजे के नारचार आत्रा नहीं है तो लगता है चलो भी कहीं से खरीद करके के जगा बनाने इस परिवारबात से हाई छतिल्याबात से हमें हर संस्थाओं में एक नफ्रत पादा करनी पड़ी हो कि अधिए तब हम हमारी संस्थाओं को बचाता है संस्थाओं के उजवल भविश के लिए बहुत आवस्शक है उसी प्रकार से राज़नीती मैं भी परिवारबाद ने देश के सामर्थ को सबसे सारा द्याय किया है परिवारबादी राज़नीती परिवार की भलाई के और इसलिए लाहल के लिए की प्राची से तिरेंगे जंडे के आन बान शान के भारत के समीधान का स्वानन करके हुए मैं देश वाचों को खुले मन से कहना चाहता हूं आएए हिंदुस्तान के राज नीति के सुद्धी करण के लिए भी हिंदुस्तान की सभी संस्ताओं के सुद्धी करण के लिए भी हमें देश को इस परिवारवादी मानसिक्ता से मुक्ति दिला करके योग्यता के आधर पर देश को आगे लिए जाने के और बढ़ना हो यानिवार्यता है वरना हर किसी का मन पुन ठिक रहता है कि मैं उसके लिए योग्यता मुझे नहीं मिला क्योंकि मेरा कोई चाचा मामा पीता दादा दादी जाना नानी कोई वहां थे नहीं यह मनस्तिती किसी भी देश के लिए अच्छी नहीं लडाई में आपका साथ का परिवार्बादी राजीती के खिलाब लडाई में मैं आपका साथ का आता हूं यह संवेदानिक जिम्मेबारी मानता हूं मैं यह लोग कंप्रे की जिम्मेबारी मानता हूं मैं यह लाल के लिए के प्राकीर से कही कही बात की ताकत मैं मानता हूं औ एसलिए में आज आपका सब्सक्राइब करता है अमने देखा पिछली दिनों खेलों में ऐसा तो नहीं है कि देश के पास पहले प्रतिवाई नहीं है ऐसा तो नहीं है कि खेल के दुझी की दुनिया में हिर्णितान की नरुजवान हमारी बेटे-बेटे कुछ करनी कि लेकिन स इलेक्शन भाई भती जिवाद की चैनल से गुज़ते थे और उसके कारण वो खेल के मैदान तक उस देख तक को पहुंच जाते थे जी धार तो उन्हें लेना देना नहीं जा लेकिन जब ट्रांसपरंसी आई योग्यता के आधर पर खिलाडियों के चैन होने लगा पूर पारदर सिता से खेल के मैदान में सामर्था का हम्मान होने लगा आज देखिए दुनिया में खेल के मैदान में भारत का तिरंगा फैरता है भारत का राश्रगान गाया जाता है गर्व होता है और परिवार बाद से मुक्ति होती है भाई बटिजा बाद से मुक्ति होती मेरी पहरी देश्वास यूँ यह ठीक है कि अगर इस देश के सामने करोड़ो संकट है तो करोड़ो समाधान जी और मेरा 130 करोड़ देश्वास के ओपर भोगना है 130 करोड़ देश्वासी निर्धारिक रश्च के सार संकट के प्रती समर्कुन के साथ, जब 130 करोड़ देश्वासी एक कदम आगे रखते हैं तो हिंदुस्तान 130 करोड़ कदम आगे बढ़ना है इस सामर्पर कुले दरके हमने आगे बढ़ना है, इस अमरित कालव है जब अमरित काल की पहली बेला है, पहली प्रभात है हमेरे आने वाले प्रती साल को एक पल भी घुलना नहीं है एक एक दिन समय का प्रतेक्षण जीवन का प्रतेक्षण मास्तु धूमी के लिए जीना और तभी आज हदी के दिवानों को हमारी सक्षी सर्धांडियों में कभी 25 साल तक देश को यहां तक पहुंचता ने विचिंचिन लोगन योगदान किया उनका पुंडित मना हमें काम आएगा मैं देश वात्यों से आगर रहते हुए नई संभावनाओं को संजोते हुए नए संकल्पों को पार करते हुए आगे बढ़ने का विश्वात ले करके आज अमरिस्काल का आरं लिवार यहां सब्का प्रयास इत परणाम लाने वाला है टीम इंडिया की भावना ही देश को आगे बढ़ने वाली है एक चो तीस करोड देश स्वाद्शों की एक टीम इंडिया एक टीम के रूप में आगे बढ़ करके सारे सपनों को साधार करेंगे इसी पुरेविश्वात के सार मेरे साथ बोलिए जय हिंद जय हिंद जय हिंद भारत माता की भारत माता की बारत माता की बंदे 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 बंद्धवास बहुत धन्यवाद लाख जड़े लोटकर लो हाग समग दार पना कर दायाचा ज्ली बन श वप खर से जो sound बन्लें शड़े फिल्गति अमे जाओ व जाओ जड़े पर आणिसली मठी अगा मेर्ध समय liberty दड़े अगष्टपर आट्थाय करे लो वांगे कर जये Τार। जये अर्फज़ार के इलिधा ता। जये है... जये है... जये है... जये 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 है... पोटी शयद भनेवाद मानमी प्रदार पंत्री जी पेज से आलो किताब के संबोधन के लिए और भारत की नई जय याक्रा का मार्योग प्रशस्त करने के लिए बहुत बहुत धनेवाद आपका और वो देखी आस्मान की बुलंदी की ओर चले हमारे तिरंगे के तीन रंगों के घुबारे तीन रंग हमारी वो उमंगे हैं जो भारत का मांचित्र देखकर एक ही बार दोढ़ाती है